तो इस टूल की सहायता से आप अपने मोबाइल का ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं। देखिए सैमसंग यहाँ पे कितने सारे मॉडल दिए गए हैं जिसका ईएमआई नंबर आप वन क्लिक में यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। स्टार्ट पे क्लिक करके आपको एसपीडी मोबाइल देखने को मिल जाते हैं, एक्सिनॉस सीपीयू वाले देखने को मिल जाते हैं और क्वालकॉम वाले भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और कुछ भाइयों कमेंट होते हैं ओरिजिनल ईएमआई नंबर कैसे रिपेयर करें, मेरे को पता नहीं है कि मेरे मोबाइल का जो है ईएमआई नंबर क्या है, तो उसे भी अब आप बड़ी आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। जैसे ही रिस्टोर ओरिजिनल ईएमआई नंबर पे आप क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल का ओरिजिनल ईएमआई नंबर जो पहले था कंपनी की तरफ से जो आया हुआ था, आपको बिल डिब्बा किसी की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे ओरिजिनल ईएमआई नंबर ऑटोमेटिक वो मोबाइल उठा लेगा। क्योंकि सीपीयू में भाई कुछ कोडिंग होती है, जैसे आपका एमडीएम लग जाता है, केजी लग जाता है, वैसे ही ओरिजिनल ईएमआई नंबर भी आपका बैकअप आ जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे शुरू से बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सैमसंग पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे मेन टैब पे यहाँ पे क्लिक करेंगे जिस पे रीड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कर ले सकते हैं और रीसेट एफआरपी कर सकते हैं, रिमूव सैमसंग अकाउंट कर सकते हैं, रिबूट कर सकते हैं अपने मोबाइल को। ये सब वो आपको फीचर मिल जाते हैं रिबूट करने के। उसके बाद यहाँ पे देखिए फ्लैश करते हैं आप अपने मोबाइल को, सैमसंग के मोबाइल को, उसमें एरर निकल के आता है, कई बार फ्लैश नहीं हो पाता, तो उसे आप फिक्स कर सकते हैं चाहे आपका कोई भी मॉडल हुआ। उसके बाद इरेज एफआरपी कर सकते हैं, यहाँ पे ये मॉडल नंबर के हिसाब से दी हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये ओल्ड वाली है यहाँ पे। उसके बाद रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कॉल लगा के आप अपने मोबाइल की एडीबी इनेबल कर सकते हैं जैसे पहले करते थे। उसके बाद यहाँ पे कुछ और फीचर दिए गए हैं जो कि यहाँ पे हमारे काम के नहीं है। मेन फीचर यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे आप अपने मोबाइल को रूट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ईएमआई नंबर रिपेयर करने का ऑप्शन यहाँ पे दे दिया गया है, जैसे स्टार हैट डाल के एडीबी इनेबल करके, उसके बाद सेटिंग में जाके यूएसबी पोर्ट इनेबल करके वो सब यहाँ पे दिया हुआ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद स्टार्ट पे क्लिक करके आप अपने मोबाइल का ईएमआई नंबर इस टूल की सहायता से यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। तो ये तो हो गए सैमसंग के। उसके बाद देखिए रिपेयरिंग में आएंगे, रिपेयरिंग में आने के बाद यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं, यहाँ पे सीरियल नंबर को, उसके बाद डिसेंबल कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट मोड को आप यहाँ पे और भी काफ़ी सारे फीचर यहाँ पे दिए गए हैं। हेल्थ यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ईएफएस को आप रीसेट कर सकते हैं, ईएमआई नंबर जो डिलीट हो गए हैं, नल हो गए हैं, उसको आप यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे मॉडल नंबर आपके दिए हुए हैं, एडीबी इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आपका स्कैन करना पड़ेगा सबसे पहले पोर्ट, उसके बाद ही आपका यहाँ पे वर्क करेगा ईएमआई नंबर रिपेयरिंग वाला मेथड। ये तो होगी सैमसंग की बात। उसके बाद स्क्रीन लॉक की बात करें, स्क्रीन लॉक आप अपने जो है सैमसंग के मोबाइल का हटा सकते हैं, लेकिन ये वर्क नहीं करता भाई। इसके लिए आपका मोबाइल रूट होना चाहिए, ये तभी वर्क करता है, वरना ये वर्क नहीं करता। उसके बाद यहाँ पे और भी काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं जो कि यहाँ पे भाई कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि आपके काम के नहीं है। मॉड्यूल फाइल यहाँ पे दे के आप यहाँ पे डाल के अपने मोबाइल का जो है ओल्ड वाली फाइल, मॉड्यूल फाइल होती है, उसको डाल के आप अपने मोबाइल का ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं। उसके बाद हवाई में आएंगे, हवाई में आने के बाद रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पे आप जो है रीलॉक कर सकते हैं, बूट लोडर को अनलॉक कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, एफआरपी निकाल सकते हैं, बूट लोडर स्टेटस चेक कर सकते हैं। वो सब फीचर आपको यहाँ पे देखने मिल जाते हैं। और यहाँ पे सेलेक्ट करके आप अपने मोबाइल की एफआरपी निकाल सकते हैं, रिकवरी मोड में फ्लैश कर सकते हैं। ये तो हो गई हवाई की बात। उसके बाद नॉर्मल मोड का भी यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिया गया है जो कि इतना खास नहीं है। टेस्ट पॉइंट वाला आपका हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल की आईसी सेलेक्ट करनी है, जो भी आपके मोबाइल में आईसी लगी हुई है। उसके बाद रीसेट एफआरपी आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं, ये आपका हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा।
और यहाँ पे कुछ मॉडल भी दिए हैं जो कि आप यहाँ पे मॉडल नंबर भी सिलेक्ट करके कर सकते हैं। हवाई वाला भी ज़बरदस्त है। उसके बाद एंड्रॉइड की बात करें, उसके बाद एंड्रॉइड में यहाँ पे आपको रीड इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फैक्ट्री रीसेट, रीसेट एफआरपी का, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एफआरपी रीसेट कर सकते हैं। एंड्रॉइड में आपका चाहे कोई भी मोबाइल हो, हैंड जो है एंड्रॉइड होना चाहिए बस उसके अंदर। एक आ, आपका आता है आईओएस, एक आता है एंड्रॉइड और एक आपका विंडो तो बंद ही हो गया अब, ठीक है। तो तीन तरह के मोबाइल आपके फिलहाल आ रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे एंड्रॉइड में कोई खास नहीं है। फास्ट बूट मोड में एफआरपी रीसेट कर सकते हैं। मॉडल के हिसाब से, आप ब्रांड के हिसाब से, जो आपके मोबाइल की ब्रांड है उसके हिसाब से, जैसे क्वालकॉम सीपीयू लगा हुआ तो क्वालकॉम वाले की कर सकते हैं, एसपीडी सीपीयू लगा एसपीडी कर सकते हैं, और एमआई का मोबाइल है तो यहाँ पे शोमी का है उसकी एफआरपी रीसेट कर सकते हैं, लिनोवो ही कर सकते हैं, मोटो ही कर सकते हैं। इस प्रकार से मॉडल दिए गए हैं। टी डब्ल्यू आर पी आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल में, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, रीसेट लॉक कर सकते हैं, वो सब फीचर यहाँ पे आपको देखने में मिल जाते हैं। री जो है T W R P install करने के ज़बरदस्त फीचर है। उसके बाद यहाँ पे क्वालकॉम में आएंगे, यहाँ पे मॉडल नंबर के हिसाब से भी कर सकते हैं आप, चाहे तो यहाँ पे लोडर दे के भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल की जो ब्रांड वो सेलेक्ट करनी है, इस तरफ आपको मॉडल नंबर आपको सेलेक्ट करना है। हालांकि कुछ ही मॉडल इसमें दिए गए हैं, हवाई वाले चेक कर लेते हैं, हवाई वाले काफ़ी दिए हुए हैं, जिसमें रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, रीड कर सकते हैं, रीसेट एफआरपी कर सकते हैं, रिमूव एमडीएम का ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इमेज फाइल आप यहाँ पे देके इमेज फाइल को आप यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं अपने मोबाइल में। रिकवरी मोड में आने के बाद रिकवरी मोड में वही आपको रिकवरी मोड में आपको लॉक हटाने का आइडियल मोड में ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इमेज फाइल डाल के आप यहाँ पे कर सकते हैं। रिकवरी मोड में लॉक हटाने के ये सब फीचर दिए गए, आप अपने हिसाब से यहाँ पे देख सकते हैं। जो रिकवरी मोड में आपका मोबाइल अटक रहा है तो उसे भी आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। शोमी की बात करें, शोमी में रीड इन्फॉर्मेशन लेने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद फास्ट बूट मोड में एफआरपी हटा सकते हैं, फास्ट बूट मोड में रिबूट कर सकते हैं, रिकवरी मोड में रिबूट कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं एडीबी को। एडीबी नंबर यहाँ पे रूट और विदाउट रूट, जैसे आपको यूएमटी में देखने को मिलता है सेम वही दिया हुआ है, जो है रूट के बारे में भी कर सकते हैं, विदाउट रूट भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आगे चलते हैं, सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं टी डब्ल्यू आर पी। यहाँ पे शोमी डिसेंबल टी डब्ल्यू आर पी का अपडेट आप यहाँ पे डिसेंबल कर सकते हैं, एम आई अकाउंट आप जो है हटा सकते हैं। ऐप मैनेजर में कोई खास नहीं है, ऐप तो वैसे भी इंस्टॉल हम कर लेते हैं मोबाइल में। M T P F R P, यहाँ पे जो पहले वाला मेथड था Youtube वगैरह वो सेलेक्ट करके आप करते थे, वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। एम टी के वन क्लिक, ये ज़बरदस्त है, इसमें रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, फॉर्मेट यूजर डेटा, चाहे आपका कोई मोबाइल हो, सिर्फ एम टी के सी पी यू लगा होना चाहिए। उसके बाद रीसेट एफ आर पी कर सकते हैं सैमसंग वाले की, जो अभी लेटेस्ट चले हुए हैं उसके आप यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन एम टी के सी पी यू होना चाहिए, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अनलॉक कर सकते हैं, बूट लोडर को बाईपास कर सकते हैं, उसको यहाँ पे फॉर्मेट कर सकते हैं, रीसेट एम आई अकाउंट कर सकते हैं, रीलॉक बूट लोडर कर सकते हैं, फॉर्मेट यूजर डेटा आप यहाँ पे कर सकते हैं, रीसेट एफ आर पी कर सकते हैं। एच टी सी वाले अब मोबाइल आ नहीं रहे, बाकी आप यहाँ पे ट्राई करके देख सकते हैं। और ये वाला भी यहाँ पे खाली है, अब इसमें अपडेट आने वाला है। तो कुल मिला के ज़बरदस्त टूल है भाई, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे चला के देख सकते हैं। बड़ा ज़बरदस्त टूल है, लेकिन इसमें जो है अपडेट अभी आने काफ़ी बाकी है, अभी थोड़ी यहाँ पे प्रॉब्लम चली हुई है, लेकिन इसमें एक खास मेरे को लगा, आप यहाँ पे रिस्टोर ओरिजिनल EMI number कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो जितना हो सकता है, ऐसे नए नए टूल आपके लिए लेके आते रहेंगे।